देश दुनिया से जुड़ी तमाम छोटी बड़ी अपडेट पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें। कोई निजी राय है इस वीडियो से संबंधित तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।
बॉर्डर पर नेपाल पुलिस की अंधाधुंध फायरिंग, 4 भारतीयों को लगी गोली, एक की मौत। घटना सीतामढ़ी के सोनबरसा बॉर्डर इलाके की जानकीनगर की है। भारत-नेपाल सीमा विवाद हुआ था, जिसकी वजह से नेपाल पुलिस की अंधाधुंध फायरिंग देखी गई। इस वक्त की बड़ी खबर निकल कर आ रही है बिहार के सीतामढ़ी गांव से, जहां पर भारत-नेपाल सीमा विवाद को लेकर पुलिस की ओर से, नेपाली पुलिस की ओर से अंधाधुंध फायरिंग कर दी गई। फायरिंग की इस घटना में जहां 4 भारतीयों को गोली लगी, वहीं एक शख्स की तुरंत मौत हो गई। बता दें कि भारत और नेपाल के बीच सीमा को लेकर विवाद चल रहा है। नेपाली संसद ने इसको लेकर एक प्रस्ताव भी पारित कर दिया है, जिससे भारत के कई सीमावर्ती हिस्सों को नेपाल का बताया जा रहा है। इसको लेकर दोनों के बीच में तनाव जारी है। दोनों की हालत है नाजुक। गोली लगने से घायल होने वाले दो की हालत फिलहाल नाजुक बताई जा रही है, जिन्हें इलाज के लिए निजी अस्पतालों में भर्ती कराया गया है। घटना की सीतामढ़ी के सोनबरसा बॉर्डर के इलाकों के जानकीनगर गांव की है। जानकीनगर गांव के मुताबिक भारत-नेपाल सीमा विवाद हुआ था, जिसकी वजह से नेपाल पुलिस की ओर से अंधाधुंध फायरिंग की गई। फायरिंग की इस घटना के बाद पर सीमा पर तनाव की स्थिति बनी हुई है। इस मौके को देखते हुए जिला प्रशासन ने कई वरिष्ठ अधिकारी रवाना हो चुके हैं। नए मैप को लेकर बिगड़े भारत-नेपाल के संबंध, दोनों देश के बीच फिलहाल नक्शा को लेकर तनातनी मची हुई है। भारत का कहना है कि इस पूरे मसले की वजह से दोनों देश के बीच विश्वास का संकट पैदा हो गया है। बातचीत से पहले नेपाल को भारत का भरोसा जीतना होगा। सारा मामला नेपाल के नए नक्शे को लेकर है। इस नए नक्शे में नेपाल के कुल 395 वर्ग किलोमीटर के इलाके को अपने हिस्से में दिखाया गया है। इसमें लिम्पियाधुरा, लिपुलेख और कालापानी के अलावा गुंजी, नाभी, काटी गांव को भी शामिल किया गया है। नेपाल ने अपने नक्शे में कालापानी के 60 वर्ग किलोमीटर को अपना बताया है। इसी तरह से लिम्पियाधुरा को 395 किलोमीटर को भी नेपाल का अपना दावा कर रहा है। नेपाल की कैबिनेट की एक बैठक में इस मैप।